Today our topic is peculiar behavior of beryllium, chapter number two, chemistry second year. Peculiar behavior of beryllium, that is a very interesting uh, article, uh, very short, right? Peculiar behavior of beryllium का मतलब क्या है कि beryllium का अजीबो गरीब रवैया। और ये रवैया कोई नई बात नहीं है, ये मेन ग्रुप जितने भी पीरियोडिक टेबल के हैं उनमें टॉपर एलिमेंट की यही सिचुएशन है। मसलन पहले ग्रुप में लिथियम, दूसरे में beryllium, तीसरे में बोरॉन, चौथे में कार्बन, पांचवें में नाइट्रोजन और छठे में ऑक्सीजन और सातवें में फ्लोरीन। वो हमेशा पेकुलियर बिहेवियर ही, अजीबो गरीब रवैया ही इख्तियार करते हैं अपने बाकी जितने भी ग्रुप एलिमेंट्स हैं उनसे। अब स्टूडेंट्स आगे बढ़ें और इसमें देखें तो कहता है कि beryllium is the lightest member of the series. हाँ, तो ज़ाहिर है ये अपने ग्रुप में सबसे लाइटेस्ट है। क्यों? ये टॉप पे खड़ा है और टॉप पे जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका एटॉमिक मास कम है, और जिस चीज़ का जितना एटॉमिक मास कम होगा वो उतना लाइटेस्ट, हल्का होगा, वजन में कम होगा, क्योंकि एटॉमिक मास कम है। And differs from the other group two A elements in many ways. कहता है ढेर सारे तरीकों से ये मुख्तलिफ भी है, तो बहरहाल वो बाद में डिस्कस होता है। ये पांच पॉइंट्स इसने दिए हैं यहाँ पे। तो this is due to, अब रीज़न इसने दे दिया है, तो ये बेटा अब इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई है। ये आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि why why beryllium show peculiar behaviour. तो यहाँ पे दो रीज़न बुक वाले ने दी हैं। तो नंबर वन क्या है, small atomic size. Number one reason क्या है, अजीबो गरीब रवैया की, स्मॉल एटॉमिक साइज। और नंबर टू वाला क्या है, कंपैरेटिवली हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू। यहाँ पे स्मॉल एटॉमिक साइज तो आसानी से आपकी समझ में आ गया कि ग्रुप में जो भी एलिमेंट है, टॉप टॉप पे जो एलिमेंट है वो बिल्कुल उसका साइज़ कम होता है, क्योंकि एटॉमिक साइज़ नीचे को बढ़ते हैं, ऊपर को कम होते हैं। लेकिन जहाँ तक कंपैरेटिवली हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का ताल्लुक है तो वो भी बात समझ में आती है, क्योंकि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का मतलब है low electropositivity value, low electropositivity value, low electropositivity value. तो यहाँ पे तो इसमें भी ये बिल्कुल आसान सी बात है कि इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी वैल्यू आपने देखी लिथियम में वो टॉप पे था और उसकी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी वैल्यू कम थी, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू चूंकि उसका उल्ट है तो वो हाई होगी। तो ये तो पुरानी बातें हैं, लेकिन जहाँ तक इसका ताल्लुक है कि इसको थोड़ा एक्सप्लोर किया जाए, इसकी थोड़ी वजाहत की जाए, तो उस हवाला से मैं कहता हूँ अगर मतलब आप वैसे ये दो रीज़न भी दे दें तो समझो कि आपका आंसर ठीक हो गया। लेकिन अगर आप इसको एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो आप इसमें मज़ीद भी कुछ चीज़ें डाल सकते हैं। मसलन स्मॉल एटॉमिक साइज़ के साथ आप लिख सकते हैं हाई आयनाइजेशन एनर्जी। हाँ जी, इसके साथ दूसरा आप लिख सकते हैं तीसरे नंबर पे जहाँ लिखा हुआ है कंपैरेटिवली हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू, वहाँ आप लिख सकते हैं कंपैरेटिवली लो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी वैल्यू। और इसके साथ आप और भी लिख सकते हैं एटॉमिक हाई आयनाइजेशन एनर्जी, और इसके साथ आप और भी लिख सकते हैं, आपको पता है कि एटॉमिक साइज छोटा होना तो आप लिखते हैं हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, हाँ जी, high charge density, high charge density आप लिखते हैं। या आप एक और लफ्ज़ भी लिख सकते हो, size charge to size ratio, high charge to size ratio. ज़ाहिर है चार्ज ज़्यादा है, साइज छोटा है तो रेशो बड़ी होगी। तो ये बेटा पाँच छः पॉइंट मैंने दे दिए आपको इसमें, तो आप अगर ये सारा ही लिखेंगे तो क्या खूबसूरती बढ़ जाएगी, ब्यूटी ऑफ द क्वेश्चन. उसके बाद अब नेक्स्ट मूव करते हैं, आ, कहते हैं main main points of differences. ठीक है, तो इसने पांच पॉइंट दिए हैं, वैसे सेवन होने चाहिए, तो बहरहाल उन बाकी दो को भी डिस्कस कर लेंगे। नंबर वन अच्छा, नंबर वन डिस्कस करने से पहले बेटा एक बात जो मैं जिसकी वजाहत करना चाहता हूँ सराहत के साथ, वो ये कि जब एटॉमिक साइज आपके पास कम होते हैं ना, स्मॉल होते हैं, तो रिएक्टिविटी कम हो जाती है। नंबर एक बात, चूँकि एटॉमिक साइज जितना कम होगा उतना वो आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ जाएगी और इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल हो जाएगा और रिएक्टिविटी कम हो जाएगी, ठीक है, उतनी उसकी ऑक्सीडेशन मुश्किल हो जाएगी। ऑक्सीडेशन क्या है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो जितना साइज कम है इलेक्ट्रॉन निकालना उसे मुश्किल है, तो ऑक्सीडेशन उसकी कम हो जाएगी, ठीक है, मुश्किल हो जाएगी। और दूसरा ये जितना एटॉमिक साइज छोटे होते हैं ना बेटा, उतने हाई चार्ज डेंसिटी की वजह से, हाई चार्ज डेंसिटी की वजह से एटम एक दूसरे के साथ गतम गुता बड़ी स्ट्रॉन्ग फोर्स के साथ जो है वो बॉन्ड बना लेते हैं, तो बॉन्ड थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, जिसकी वजह से मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट भी फिर अफेक्ट होते हैं, बढ़ जाते हैं, ठीक है, और हार्डनेस भी आ जाती है उसमें। हाँ, ज़ाहिर है बॉन्डिंग मजबूत होगी तो हार्डनेस भी आ जाएगी। तो और एक और पॉइंट और आखिरी पॉइंट देना चाहता हूँ कि एटॉमिक साइज, ये ये वो चीज़ें जो आप गेस कर सकते हैं, एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि साइज कम होने की वजह से क्या हो सकता है। तो उसमें बेटा जो साइज कम होने की वजह से कोवलेंट बॉन्डिंग का ट्रेंड बढ़ जाता है, आयनिक बॉन्डिंग का कम हो जाता है, क्योंकि साइज जितना कम होगा उतना इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल हो जाएगा, उतना आयन का बनना मुश्किल हो जाएगा, उतना फिर आयनिक बॉन्डिंग भी मुश्किल हो जाएगी। तो ये बेटा रीज़न है। अब हम इन चीज़ों को देखते हैं बारी बारी। तो नंबर वन पॉइंट जो है उसको अगर आप देखें, नंबर वन पॉइंट कहता है beryllium metal is almost as hard as iron. हाँ जी, beryllium सिर्फ सख्त ही हार्ड ही नहीं है, बल्कि जस्ट लाइक आयरन, लोहे जितना सख्त है। तो अब इसकी सख्ती की वजह बता दिया, आगे भी कुछ लिखता है, and hard enough to scratch glass, आप इवन के ग्लास को भी स्क्रैच कर सकते हैं, इतना हार्ड है। तो इसकी वजह वैसे बता दी, due to small atomic size, और स्मॉल एटॉमिक साइज की वजह से स्ट्रॉन्ग मेटेलिक बॉन्ड, ठीक है, मेटल है ना, तो इसमें बॉन्ड कौन सा होगा, मेटेलिक बॉन्ड ही होगा। तो ये स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड की वजह से ये इतना हार्ड हुआ है। उसके बाद साथ ही कहता है the other alkaline earth metal are much softer than beryllium. हाँ जी, beryllium की तो ये सूरत हाल है, लेकिन बाकी जो है वो बहुत सॉफ्ट हैं, बाकी अल्कलाइन अर्थ मेटल। वैसे कौन कौन सी है अल्कलाइन अर्थ मेटल याद है? Magnesium, calcium, strontium, barium, radium. हाँ जी, तो ये आपके पास है बाकी। अच्छा, तो ये सॉफ्टर है। कहता है एक बड़ी खूबसूरत, but still harder than alkali metal. हाँ जी, अगर इसका मुकाबला पहले ग्रुप के साथ किया जाए, कौन सा, lithium, beryllium, lithium, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium के साथ, तो उनसे बहरहाल हार्डर हैं। हाँ जी, सॉफ्टर ज़रूर हैं लेकिन beryllium से, लेकिन पहले ग्रुप से हार्डर है, ठीक है। तो ये बात तो ज़ाहिर है इसकी भी हार्डर की वजह आपको समझ आनी चाहिए, क्योंकि पीरियोडिक टेबल में बाएं से दाएं, left to right atomic sizes कम होते हैं, तो दूसरा ग्रुप के जो एलिमेंट है उनके एटॉमिक साइजेस कम हैं पहले वालों से, तो एटॉमिक साइजेस कम होंगे तो बॉन्ड स्ट्रांग हो जाएगा और वो हार्ड हो जाएगा। हाँ जी, हाँ, तो उसके बाद दूसरे पॉइंट की तरफ आए, कहता है melting and boiling points of beryllium are higher than other alkaline earth metal. हाँ जी, कितना खूबसूरत पॉइंट इसने दिया है, और ये मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ कि beryllium का एटॉमिक साइज कम होने की वजह से बाइंडिंग फोर्स बढ़ गई, मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रांग हो गया, और हाई चार्ज डेंसिटी की वजह से भी जो है वो melting boiling point, metallic bond मजबूत हो गया, और मेटेलिक बॉन्ड जितना ज़्यादा होगा मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। हाँ, मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट होता क्या है? वो टेम्परेचर जिस पे एटम एक दूसरे से जुदा हो जाएं। तो अब ज़ाहिर है अगर एटम्स के दरमियान बाइंडिंग फोर्स बहुत ज़्यादा है तो फिर उसको तोड़ने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए, तो मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। उसके बाद है जी number three, as reducing agents. हाँ जी, अगर हम ग्रुप टू की बात रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे करें, और वैसे जैसे आपको पता है कि मेटल जितने भी हैं वो रिड्यूसिंग एजेंट होती हैं। रिड्यूसिंग एजेंट होता कौन सा है? जो दूसरे की, जो दूसरे को रिड्यूस करे और अपनी उसकी ऑक्सीडेशन हो। और अपनी ऑक्सीडेशन का क्या मतलब है? अपने में से इलेक्ट्रॉन निकले, तो जितनी मेटल है वो अपने में से इलेक्ट्रॉन निकाल देती हैं, और जो दूसरे को रिड्यूस करे यानी दूसरे में इलेक्ट्रॉन को ऐड करे, अब एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को रिडक्शन कहते हैं, तो ये बात आ गई। उसके बाद कहता है group two A metals are all powerful enough to reduce water. तो ये चूंकि पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट हैं तो सामने जो भी आएगा उसको ये रिड्यूस कर देंगे, मतलब वाटर को भी वाटर सामने आता है तो उसको भी रिड्यूस कर देंगे, ठीक है। हाँ, लेकिन एक बात कहता है, हाउएवर ताहम with water beryllium forms insoluble oxides coating that protected from further attack. कहता है रिडक्शन तो ये भी करता, beryllium भी करता बाकी अल्कलाइन अर्थ मेटल की तरह, लेकिन ये तो मजबूर हो गया भाई, इसके ऊपर तो एक लेयर आ गई, प्रोटेक्टिंग लेयर आ गई, जिसने इसको महफूज कर लिया, फर्दर अटैक पानी का नहीं हो रहा। हाँ जी, वो अब उसके बारे में बेटा मैं थोड़ी आपको वजाहत कर देता हूँ कि वो प्रोटेक्टिंग लेयर क्या है, उसका क्या मतलब है। तो ये सुनिए, ये बेटा आपके पास है जी beryllium का पीस पड़ा हुआ है, beryllium मेटल का पीस पड़ा हुआ है। आपने जब इसका रिएक्शन वाटर के साथ करवाया ना, तो क्या हुआ है कि इसके इर्द गिर्द जो सरफेस पे लेयर बन गई है, किसकी? ये खुद तो beryllium है, ये खुद तो क्या है, beryllium है, लेकिन ये जो लेयर बनी है ये beryllium oxide की बनी है, BeO। किसकी लेयर बनी है जी? beryllium oxide की, BeO की। अब हो क्या, लेकिन ये कब बनी है? जब beryllium ने वाटर के साथ रिएक्ट किया है, वाटर के साथ, तो ये लेयर बनी। अब ये जो लेयर है ना, ये खासी जो हार्ड है, ये कोटिंग जो है सरफेस पे जो कोटिंग हो गई है, ठीक है, ये खासी स्ट्रॉन्ग है, हार्ड है, सख्त है। अब अंदर हुआ क्या है, अंदर वाले beryllium के एटम जो है ना, अंदर वाले वो महफूज हो गए हैं, ठीक है ना। हाँ, अब ना ये लेयर उखड़े और ना ही अंदर वाले beryllium के एटम गैर महफूज हों, एक्सपोज हों और वाटर के साथ रिएक्ट करके रिएक्शन करें, यानी beryllium oxide में तब्दील हों, ऐसा नहीं। तो ये कोटिंग हो गई है, प्रोटेक्टिंग लेयर बन गई है। अब अंदर वाले एटम beryllium के वो महफूज हो गए हैं, वो अब beryllium ही रहेंगे, वो beryllium oxide नहीं बनेंगे, ठीक है। तो ये सिर्फ beryllium के साथ होता है। अगर यहाँ ये मैग्नीशियम का एटम होता तो बिल्कुल ऐसा ना होता, उससे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन बनता, कैल्शियम होता तो मुकम्मल ऑक्सीडाइज होता, ठीक है। हाँ, वाटर को मुकम्मल वो रिड्यूस करता, beryllium अपना beryllium के अलावा मैग्नीशियम करता, कैल्शियम, स्ट्रांशियम, बेरियम, रेडियम, ये सारे क्या करते, वाटर को रिड्यूस करते, ठीक है। हाँ, लेकिन beryllium नहीं कर पाया क्योंकि इसके ऊपर प्रोटेक्टिंग लेयर बन गई है, ठीक हो गया जी। अब थोड़ा आगे बढ़ें।
नंबर फोर पॉइंट है जी, नंबर फोर पॉइंट है। अगर आप गौर करें नंबर फोर पॉइंट थ्री के साथ बहुत मैच में है। Beryllium in particular is quite resistant, हाँ जी मुजाहमत करता है बहुत ज़्यादा, क्यों कि टुवर्ड्स कंप्लीट ऑक्सीडेशन, मुकम्मल ऑक्सीडेशन इसकी नहीं हो पाती, इवन बाय एसिड, एसिड से भी नहीं हो पाती। क्यों, वजह बता दी, because of its beryllium oxide coating. हाँ जी वही पुरानी बात है, मैं चलो फिर से आपको वजाहत कर देता हूँ। ये ये देखें, ये beryllium का पीस पड़ा है, इसमें beryllium के ढेरों लाखों अरबों खरबों इसमें एटम पड़े हैं beryllium के। अब ये जो खुशकिस्मती से या बदकिस्मती से जो लेयर बनी है, तो अब और वो सरफेस पे बन गई और वो हार्ड है, तो अब अंदर वाले जो एटम हैं beryllium के, उनकी वो beryllium oxide में तब्दील नहीं हुई, यानी उनकी ऑक्सीडेशन नहीं हुई। इस वजह से कहता है कि कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं हो पाती। कंप्लीट ऑक्सीडेशन तब होती अगर अंदर वाले beryllium atom भी beryllium oxide में तब्दील होते। ठीक हो गया जी। अब नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। कहता है पॉइंट नंबर फाइव है जी हमारे पास, beryllium is only member of the group which react with alkali to give hydrogen. हाँ जी, beryllium ये अल्कली, सोडियम हाइड्रोक्साइड अल्कली है, वो बेस जो वाटर में डिजॉल्व हो जाए उसको अल्कली कहते हैं, तो रिएक्ट करके सोडियम बेरिलेट और साथ हाइड्रोजन बना रहा है, जबकि बाकियों में ये सलाहियत नहीं है। मैग्नीशियम अल्कली के साथ रिएक्ट करके कुछ नहीं बनाएगा, कैल्शियम में पड़ा है, स्ट्रांशियम बेरियम वगैरह नहीं बनाएंगे। अब इसके साथ जो ये कम्प्लेक्स यहाँ पे बना है और इसमें ज़ाहिर है कि यहाँ पे इन्होंने सेकेंडरी वैलेंसी इन्वॉल्व की है और वे ये कोवलेंट बॉन्डिंग की तरफ ट्रेंड गया है बुनियादी तौर पे, ठीक है। और ये मैं पहले भी आपको बता गया हूँ यहाँ पे कि ना ये कोवलेंट बॉन्डिंग की तरफ ट्रेंड जाता है कब, जब साइजेस कम हो, एटॉमिक साइजेस कम हों उस सूरत में, ठीक है। तो यहाँ पे दो पॉइंट बेटा इसने नहीं दिए, वो मैं आपको बता देता हूँ। नंबर सिक्स पॉइंट यहाँ पे है, beryllium mostly form covalent compounds. हाँ जी, जो बात मैंने पहले कही है, कोवलेंट कंपाउंड बनाता है, while other alkaline earth metal form ionic compound. हाँ जी, beryllium के कंपाउंड कौन से हैं जी, कोवलेंट, और बाकी इसके ग्रुप मेंबर के क्या हैं, आयनिक। तो एक ये फ़र्क आ गया और इसकी वजाहत भी मैंने कर दी क्यों ऐसा होता है, ठीक है। हाँ, क्योंकि फिर कह रहा हूँ क्योंकि beryllium का साइज छोटा है, इलेक्ट्रॉन निकालने मुश्किल है, ना इलेक्ट्रॉन निकलें ना beryllium आयन बने और ना आयनिक कंपाउंड बने, तो ये रीज़न है। उसके बाद है जी सेवन पॉइंट सेवन और last point, oxides and hydroxides of beryllium are amphoteric while other alkaline earth metal form basic oxide and hydroxide. हाँ जी, beryllium का ऑक्साइड हो या beryllium का हाइड्रोक्साइड हो, ये एम्फोटेरिक इन नेचर है। क्यों? क्योंकि ये एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट कर जाते हैं, ये एसिड और बेस दोनों को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, जबकि बाकी जो अल्कलाइन अर्थ मेटल है, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, बेरियम वगैरह, ये इनके जो ऑक्साइड हैं वो बेसिक हैं, इनके हाइड्रोक्साइड भी बेसिक हैं, वो एसिड के साथ तो रिएक्ट करेंगे, किसी बेस के साथ रिएक्ट नहीं करेंगे, लिहाजा वो एम्फोटेरिक नहीं है। तो ये बेटा सिचुएशन है, and that is only due to small atomic size. ठीक हो गया। अब मैं यहाँ पे बता रहा हूँ शॉर्ट क्वेश्चन भी इसके अंदर से बन सकते हैं, तीन चार जो हैं वो शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं। मतलब यही आ सकता है, ये जो फोर पॉइंट है कि beryllium is quite resistant toward complete oxidation, why? तो रीज़न तो इतनी सारी है कि because of its beryllium oxide coating. हाँ जी, हाँ, साथ ये भी दिया जा सकता है ये आखिरी पॉइंट कि जी beryllium oxide beryllium hydroxide amphoteric है, हाउ, ठीक है। तो आप बता देना कि ये दोनों यानी एसिड बेस दोनों के साथ रिएक्ट कर जाते हैं, ठीक है। हाँ, तो ये लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे भी आ सकता है, ठीक है ना। हाँ, ये सारा यानी पांचों पॉइंट लॉन्ग के तौर पे, शॉर्ट के तौर पे मजीद ये reason of give reason of peculiar behaviour of beryllium, क्यों beryllium peculiar behaviour show करता है, तो ये अपना रीजन भी आ सकती है। हाँ जी, ये आपने बताई है स्मॉल एटॉमिक साइज और कंपैरेटिवली हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू। मैंने तो इसके अलावा भी आपको काफ़ी कुछ बताया। तो students thank you for watching this video, subscribe it if you have not subscribed my channel Liaqat Ali Khichi for further videos, and comment in comment box if you want to ask any question, any query. Allah Hafiz.